बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डियर स्टूडेंट, एप्टीट्यूड टेस्ट का सेकंड लेक्चर nedentrytest, उसका एक लेक्चर हमने रिकॉर्ड कराया। आज इस सिलसिले का हम सेकंड लेक्चर आपको रिकॉर्ड कराते हैं। बेटा ये आपसे कहा जा रहा है एक शेप आपको गिवन है, शेडेड पोर्शन का रीजन मालूम करना है। ये एक सर्कल है, ये एक सर्कल है, रेडियस आर, ये आर है तो बेटा डेफिनेटली ये वाला डिस्टेंस भी आर के बराबर होगा, है ना, रेडियस। ये आर, ये आर, ये आर, ये आर, तो टोटल डिस्टेंस जो है हमें किसके बराबर मिला, आर, आर, आर और आर, फोर आर के बराबर हासिल हो गया। अगर मैं यहाँ परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दूँ, एक सर्कल है, ये रेडियस आर के बराबर परपेंडिकुलर ड्रॉप किया जाए तो ये वाला रेडियस भी आर के बराबर होगा और टोटल लेंथ जो है रेक्टेंगल की, ये वाला आर और बेटा ये वाला आर, ये मिलके क्या हो जाएगा, टू आर के बराबर हासिल हो जाएगा। ये आर हासिल हो गया, ये आर हासिल हो गया, टू आर। अब हमें बताना ये है शेडेड रीजन। अब बताएं शेडेड रीजन जो है, ये शेडेड रीजन कैसे होगा। टोटल हमारे पास इमेजिन करें कार्डबोर्ड है जो रेक्टेंगुलर शेप में है। टोटल हमारे पास कार्डबोर्ड है जो रेक्टेंगुलर शेप में है, उसमें से ये दो हिस्सा कट कर लिया गया, दो सर्कल को कट कर लिया गया, है ना। रेक्टेंगल का मतलब है length into breadth, length four R है, ब्रेथ टू आर है, तो four R multiplied by two R minus twice एक सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर के बराबर होता है। तो बेटा ये आ जाएगा फोर टू ज़ा एट आर स्क्वायर माइनस टू पाई आर स्क्वायर। अच्छा, इसमें से आप कॉमन ले लें, टू आर स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, you get four, two R square common आएगा पाई। तो कंप्लीट एरिया आपको मिला two pi two R square four minus pi के बराबर। इसके बाद आइए बेटा, ये एक अच्छा सवाल है। इसमें आपसे कहा गया कि जो है वो ए बी सी शेप है आपके पास, ए बी सी डी, ये एक स्क्वायर शेप है और उसकी साइड टेन है, ये स्क्वायर शेप है, इसकी साइड टेन है। And arc of circle with centre D, D को सेंटर मानते हुए एक आर्क ड्रॉ किया रेडियस आर, ये वाला आर्क ड्रॉ किया गया, और उसका रेडियस जो है वो किसके बराबर है, टेन के बराबर है। ये भी पूरा रेक्टेंगल का हिस्सा टेन के बराबर है। ठीक है, अब आ, कहा गया है ए जी सी, ए इस ग्राफ को जी का नाम दे दें, ए जी सी एक कर्व है, ये एक आर्क है, एक सर्किल का आर्क है। अगर मैं शेप बनाऊं तो ये क्वार्टर ऑफ सर्किल कहलाएगा। क्या कहलाएगा? Quarter of circle with centre B. एक और आर्क ड्रॉ किया गया, बी को सेंटर मानते हुए ये आर्क एक और ड्रॉ किया गया, ये बी को सेंटर मानते हुए एक और आर्क ड्रॉ कर दिया गया जिसका सर रेडियस भी टेन के बराबर है। अब बताना ये शेडेड हिस्से का एरिया क्या होगा। ठीक है, शेडेड हिस्से का एरिया क्या होगा ये हमें बताना है। अब हम बात करें क्या किया जाए, ये बात आपको पता हो कि ये आपके पास दो लाइन परपेंडिकुलर हैं, ये शेप क्वार्टर कहलाती है। क्या कहलाती है? क्वार्टर। और इस क्वार्टर का एरिया, सर्कल का area pi R square, quarter का area pi R square upon four होता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे बेटा हम क्या करें, ये हमारे पास रेक्टेंगल है, ये शेप हासिल हो गई, ये क्वार्टर मिल गया। इस क्वार्टर में इस पॉइंट को ज्वाइन कर दिया गया। अगर मुझे इस पोर्शन का एरिया मिल जाए तो टोटल एरिया मैं डबल से मल्टीप्लाई कर दूंगा। ठीक है, अब इस पार्ट का एरिया मालूम करना है तो क्वार्टर के एरिया में से माइनस कर दें एरिया ऑफ ट्रायंगल, ट्रायंगल का एरिया मालूम कर दें। क्वार्टर का area pi r square upon four, circle का area half base multiplied by altitude ये होता है। रेडियस किसके बराबर है बताएं, यहाँ सेंटर रखा, आर्क ड्रॉ किया, रेडियस टेन के बराबर है, पाई टेन का स्क्वायर अपॉन फोर आ जाएगा, माइनस का हाफ बेस, बेस बराबर है बताइए टेन और परपेंडिकुलर भी टेन, तो ये आ जाएगा हंड्रेड, हंड्रेड को फोर से डिवाइड करेंगे ट्वेंटी फाइव पाई, हंड्रेड को टू से डिवाइड करेंगे ट्वेंटी, हाँ ट्वेंटी, हंड्रेड को टू ट्वेंटी डिवाइड करेंगे आ जाएगा आपके पास फिफ्टी। ये आपके पास इस शेडेड हिस्से का एरिया निकल आया, ये वाला शेडेड हिस्से का एरिया आपको मिल गया। टोटल कैसे मालूम करेंगे, मल्टीप्लाइड बाय टू, टू से मल्टीप्लाई करेंगे twenty five pi minus of fifty, तो जवाब आ जाएगा फिफ्टी पाई है ना, माइनस का हंड्रेड। ये टोटल एरिया निकल आया फिफ्टी पाई माइनस का हंड्रेड, ये इसका रिजल्ट आ गया। I hope ये क्लियर है। अच्छा बेटा, इसके बाद आइए आपको एक और सवाल है क्वेश्चन नंबर 11। इस क्वेश्चन 11 में ये एक शेप है, 1 2 3 4 5, 5 साइडेड है। तीन साइड वाली, तीन साइडेड हो तो वो ट्रायंगल है, उसका इंटरनल एंगल का सम 180 होता है। और अगर साइड की तादाद बढ़ाते जाएं तो फार्मूला है sum of interior angle n minus two multiplied by 180। अब ये बताएं एन का मतलब कितनी साइड है, 5 साइड हैं, 5 माइनस टू मल्टीप्लाइड बाय 180, 5 माइनस टू का मतलब 3 मल्टीप्लाइड बाय 180, ठीक है। ये 0, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, फाइव फोर्टी, तो sum of internal angle 540। अब सम ऑफ इंटरनल एंगल का मतलब x plus x plus x यानी three x plus eighty four, eighty four, two multiplied by eighty four is equal to five forty. आपने मालूम करना है एक्स की वैल्यू, तो three x five forty minus four to ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, ये आपके पास रिजल्ट मिल गया, ठीक है। अब आप इसकी सिंप्लीफिकेशन कर लीजिए। इसकी सिंप्लीफिकेशन जब आप करेंगे क्वेश्चन नंबर 11, तो इसकी सिंप्लीफिकेशन करेंगे तो ये five forty minus eleven three hundred and seventy two आ जाएगा। 3 मल्टीप्लाई हो रहा है, 3 डिवाइड में चला आया, तो बेटा इसमें x की वैल्यू मिल गई 124। कितनी आ गई, 124। अगला पार्ट आप देख सकते हैं, इसमें ये ट्रेपोजाइड है जिसमें दो साइडें जो हैं वो पैरेलल हुआ करती हैं, दो साइडें नॉन पैरेलल हुआ करती हैं। इसको ट्रेपोजाइड और ट्रेपोजियम का नाम देते हैं। इसका एरिया होता है हाफ, और मल्टीप्लाई कर देंगे एल्टीट्यूड से, और मल्टीप्लाई कर देंगे सम ऑफ, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे sum of, uh, non parallel side, sum of parallel side, parallel side के सम से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब ये कहा जा रहा है ट्रेपोजाइड का area in which A B parallel to B C, ये ए बी ले लें और सी और डी, ये दोनों पैरेलल हैं। अब हमें करना क्या है, ये साइड 10 के बराबर है तो ये वाला हिस्सा भी 10 के बराबर है। अगर इस हिस्से की लेंथ मालूम हो जाए तो होगा क्या, ये लेंथ भी वही होगी। हम इस 10 में क्या ऐड कर देंगे, बाकी दो को ऐड कर देंगे। ये वाली साइड मालूम करनी है तो बेटा ये ट्रायंगल को हम कंसीडर करें, ये 12 है, ये 15 है, इस साइड को एक्स का नाम दे दें। ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसका 15 हाइपोटेनियस है, तो 15 का स्क्वायर X square plus of twelve का होल स्क्वायर, इसको शिफ्ट कर देंगे two twenty five minus one forty four, बेटा ये एक्स स्क्वायर आ गया। टू ट्वेंटी फाइव माइनस का वन फोर्टी फोर, तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे एटी वन आ जाएगा। एक्स स्क्वायर, एक्स की वैल्यू नाइन आ गई, ये वैल्यू नाइन के बराबर है तो डेफिनेटली ये वैल्यू भी नाइन के बराबर है। अब एरिया मालूम करना है, एरिया का फार्मूला क्या बताया, half altitude sum of parallel side. बेटा परपेंडिकुलर को एल्टीट्यूड कहते हैं, ये ट्वेल्व आ गया। पैरेलल साइड का सम ये टेन है और ये थर्टी में टू कम कर दें ट्वेंटी एट है, है ना, ये ट्वेंटी एट है। अब आपने करना क्या है, इसको मल्टीप्लाई कर देना है, टू सिक्स से हो जाएगा और सिक्स मल्टीप्लाई कर देंगे तो जवाब आ जाएगा two twenty eight. Two twenty eight जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है बेटा, बस ये एंड करते हैं हम। इन काइट, ये वाली शेप काइट की शेप हुआ करती है, याद है आपको, इस तरह की काइट की शेप होती है। मैं दोबारा बना देता हूँ। ये जो शेप है ये रेगुलर शेप है, काइट की शेप है। ये लाइन डायगोनल कहलाती है, ये लाइन डायगोनल कहलाती है। काइट में डायगोनल के दरमियान एंगल नाइन्टी बनता है। In kite diagonal are perpendicular to each other. Diagonal की लेंथ क्या होती है, परपेंडिकुलर टू ईच अदर, ये हमें बताना था। अगेन एक काइट दी हुई है, ए बी की लेंथ, इस ए बी की लेंथ आपने मालूम करनी है। गौर किया जाए, ये ट्रायंगल आपके पास है, ये रिज़ल्ट दिया हुआ है सेवेंटी, ये रिज़ल्ट दिया हुआ है सिक्सटी, ये एंगल ट्वेंटी थ्री। ठीक है, इस साइड को एक्स का नाम दे दें। अब ये कोई राइट एंगल ट्रायंगल वगैरह नहीं है, दो साइड गिवन एक एंगल, साइड एंगल साइड वाला केस है। अगर यहाँ साइड मालूम करनी हो तो हम कोसाइन लॉ लगा देते हैं, उसके तहत एक्स का स्क्वायर, सिक्सटी का स्क्वायर, सेवेंटी का स्क्वायर, फार्मूले का two, sixty multiplied by seventy cos of twenty three, ये फार्मूला उससे मैच करता है। ए स्क्वायर, बाकी दो साइडें क्या होती हैं, B square C square minus two B C minus का two B C cos side A के सामने अल्फ़ा, साइड एक्स है इसके सामने एंगल जो होगा वो यहाँ लिख देंगे और इसको आप सिंप्लीफाई कर लीजिएगा। सिंप्लीफाई करने के बाद आप जो इसका रिज़ल्ट हासिल करेंगे वो मिलेगा twenty five point three four के बराबर हासिल हो जाएगा। ठीक है, आई होप ये क्लियर है बेटा। इस वीडियो लेक्चर को एक से दो मरतबा देखें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, तो इंशाल्लाह जो है वो आ, आपका फ़ायदा होगा।
अगली ये इस तरह से MENSURATION का चैप्टर हमारा कंप्लीट हो जाता है और अगली वीडियो में हम आपको नया टॉपिक इंशाल्लाह जो है वो डिस्कस करेंगे। Thank you.